ये अपना जो वीडियो है Dicot Stem का ही दूसरा भाग है। इसमें अपन पेरिसाइकल तक का जो भाग है वो पहले वीडियो में पढ़ चुके हैं और इसमें अपन अध्ययन करेंगे मेडुलरी जो रेज होती है उससे आगे का जो भाग है Dicot Stem जो है उसकी जो एनाटॉमी है वो। तो जो मेडुल मेडुलरी रेज होती हैं वो पेरेन्काइमेटस होती हैं और रेडियली इलोंगेटेड होती हैं, पॉलीगोनल सेल्स वेस्कुलर बंडल के बीच बीच में पाई जाती हैं। It help for the radial conduction of water and food materials जो होता है, इनका काम क्या होता है, जो मेडुलरी रेज होती है इनका काम होता है कि जो भोजन और जो पानी है उसका रेडियल जो एरिया सेवन है, रेडियल कंडक्शन है, उसका काम करते हैं। It is extension of pith and also called pith rays. ये क्या होता है, एक पिथ का ही भाग अपन मान सकते हैं। जो पिथ का जो एक्सटेंशन जो भाग होता है बाहर का, बीच बीच में जो वेस्कुलर बंडल होते हैं उनके बीच में ऐसे तिर्यक रूप से, तो उनको ये इनको पिथ रेज बोलते हैं इस आधार पर। और जो आगे का जो भाग है अपना पांचवा, वो है वेस्कुलर बंडल्स। वेस्कुलर बंडल्स क्या होते हैं, कंजॉइंट होंगे, कोलेटरल होंगे, यानी कि जो जाइलम और जो जाइलम और फ्लोएम एक ही सेंटर पर केंद्रित होंगे, ओपन होंगे। ओपन का मतलब जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम होगी, इसलिए सेकेंडरी ग्रोथ भी होगी इनमें। और अरेंज्ड इन ए रिंग इस स्ट्रक्चर में होंगे, यूस्टेल प्रकार के होंगे जिनको, और each bundles is composed of phloem जो बाहर की तरफ और अंदर की तरफ जाइलम होगा, और उसके जो बीच में यानी कि जाइलम और फ्लोएम के जो बीच में होगा, बाहर की तरफ होगा फ्लोएम और अंदर की तरफ होगा जाइलम, जाइलम और फ्लोएम के बीच में होगी कैम्बियम। और इस प्रकार के जो वेस्कुलर बंडल जिनके बीच में जाइलम और कैम्बियम होती है उनको अपन ओपन वेस्कुलर बंडल बोलते हैं, जिसमें कि सेकेंडरी ग्रोथ भी होगी। जो वेस्कुलर बंडल है वो किस प्रकार के होंगे, कंजॉइंट, कोलेटरल, ओपन प्रकार के होंगे। अब देखते हैं वेस्कुलर बंडल के जो जाइलम और फ्लोएम उनका अलग अलग अध्ययन करें तो सबसे पहले देखते हैं फ्लोएम। तो फ्लोएम क्या होगा, बाहर की तरफ होगा, और जो इसमें फ्लोएम के अंदर जो चारों यानी कि चालनी नलिकाएं, सहकोशिकाएं, फ्लोएम पेरेन्काइमा, ये सभी जीवित प्रकार के होंगे। और कुछ जो xylem fibre, sorry phloem fibre जिनको बोलते हैं या फ्यूबास्ट फाइबर जिनको बोलते हैं वो होंगे। Companion cells are associate with sieve tubes, चालनी नलिकाओं के साथ पाई जाती हैं सह कोशिकाएं जो होंगी सह नली।
जो कंपेनियन सेल होती हैं वो क्या होती है, हमेशा चालनी नलिकाओं के साथ एसोसिएट रहती हैं, जुड़ी रहती हैं वो। तो जो फ्लोएम किस प्रकार, फ्लोएम के अंदर चारों घटक होंगे और वो चारों जिसमें से क्या होगा, तीन जो होंगे सिवे ट्यूब्स, कंपेनियन सेल और फ्लोएम पेरेन्काइमा, वो होंगे लिविंग प्रकार के। जो बास्ट फाइबर्स हैं होंगे वो होंगे नॉन लिविंग प्रकार के, क्योंकि उन पर लिग्निन पेक्टिन का जो जमा हो जाता है, लिग्निफाइड हो जाते हैं वो। तो इस प्रकार से वो नॉन लिविंग प्रकार के होंगे। और कंपेनियन सेल होती है वो चालनी नलिकाओं के साथ संयोजित रहती हैं। तो ये तो था अपना जो वेस्कुलर बंडल का जो भाग फ्लोएम जो मुख्यतः है, भोजन का जो सेवन होता है, फूड मटेरियल, उसका जो सेवन होता है वो इन्हीं के द्वारा होगा। इसके बाद में अपन दूसरा जो भाग देखें जाइलम। तो जाइलम क्या होगा, अंदर की साइड में, यानी कि पिथ जो होगी, पिथ की साइड में सेंटर में जो होगा, यानी कि फ्लोएम के नीचे की तरफ होगा, तो सेंट्रली होगा और कंपोज्ड होगा। इसके अंदर जाइलम में कौन कौन से घटक होंगे, जाइलम वेसल्स होंगी, जाइलम वेसल्स के अलावा ट्रैकिड्स होंगे, जाइलम फाइबर होगा और जाइलम पेरेन्काइमा होगा। The xylem is endarch प्रकार का होगा। इस प्रकार एंडार्क मतलब जो जिसमें प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ होगा और मेटाजाइलम होगा वो बाहर की तरफ होगा, तो एंडार्क होगा। Protoxylem is smaller with annular reticulate and spiral thickening होगी, वाइल मेटाजाइलम is wider, जो होगा वाइड होगा with pitted vessels. The xylem parenchyma is mostly found around the protoxylem. यानी कि इनके जो प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम होगा वो किस प्रकार से व्यवस्थित होंगे, प्रोटोजाइलम होगा अंदर की तरफ और जो मेटाजाइलम होगा वो होगा बाहर की तरफ। तो इस प्रकार के जो व्यवस्था है उसको अपन एंडार्क टाइप की व्यवस्था है। और ये तनों का जो गुण है वो इसी में होता है, यानी कि जो स्टेम होते हैं उसमें इस प्रकार का होगा, एंडार्क प्रकार की जो व्यवस्था होगी इसमें। इसके बाद देखते हैं अपन कैम्बियम। जैसे कि अपन ने पहले अध्ययन किया कि कैम्बियम क्या होगी, जाइलम और फ्लोएम की, यानी जो बाहर फ्लोएम और अंदर जाइलम होगा उसके बीच में होगा। तो कैम्बियम is the thin, यानी कि पतली पट्टी होती है, टू और three layer which are radic-, radically arranged होती हैं। It lies between xylem and phloem. The cells appear almost rectangular in transverse section and have thin wall. Due to the its position it is also called intrafascicular cambium. दो वेस्कुलर यानी जाइलम और फ्लोएम के बीच में है तो इसको बोलेंगे intrafascicular cambium. Cambium is type of lateral meristem.
Which increase the thickening of the plant through secondary growth. और जो प्लांट के अंदर जो द्वितीयक वृद्धि होगी जिसकी वजह से उसकी मोटाई में वृद्धि होगी वो कैम्बियम के कारण ही होगी, यानी कि कैम्बियम की वजह से उसमें जो प्लांट होगा उसकी मोटाई में वृद्धि होती है, जो सेकेंडरी ग्रोथ होता है, क्योंकि ये लेटरल मेरिस्टेम टाइप का ये टिश्यू है। तो लेटरल मेरिस्टेमिक टिश्यू होने की वजह से इसके अंदर क्या होगा कि पौधे की जो पार्श्व जो ग्रोथ होगी, यानी कि जो साइड की जो ग्रोथ होगी उससे होगी, जिससे कि वो अपन जिसको बोलते हैं साइड में जो उसकी मोटाई बढ़ेगी, सेकेंडरी जो ग्रोथ होगी वो प्लांट की कैम्बियम की ही कारण होगी। सबसे अंदर का जो भाग होगा वो होगा pith. It pith is extensively developed and accompanies the central portion of the ground tissue. It is made from rounded or oval shape, thin walled parenchymatous cell with large amount of intercellular space होगा। Pith help in the storage of food material. ये जो पिथ की जो होगा सबसे अंदर का जो भाग होगा, केंद्रीय भाग, टीएस में जब देखें तो सबसे अंदर का जो भाग होगा द्विबीजपत्री तना है उसका वो होगा पिथ बना रहेगा। पिथ में पेरेन्काइमेटस सेल्स होंगी और ये मुख्यतः जो भोजन का जो संग्रह है वो पिथ के अंदर ही होता है। तो पिथ सबसे केंद्रीय जो भाग है, जब अपन टीएस देखते हैं तो टीएस में जो केंद्रीय भाग है वो उसमें जो पेरेन्काइमेटस सेल्स का जो बना है वो कहलाएगा पिथ, जिसमें कोशिकाएँ होंगी वो पेरेन्काइमेटस सेल्स की होंगी और फूड स्टोरेज का काम करती हैं। अगर एक टीएस का डायग्राम देखें तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा हमें। ये है Dicot Stem की TS, transverse section of dicot stem, और यहाँ पर जो Dicot Stem दिया वो सनफ्लावर सूर्यमुखी का लिया अपन ने, उसका अध्ययन कर रहे हैं। सबसे बाहर की तरफ है एपिडर्मिस, जिससे मल्टीसेलुलर स्टेम हेयर निकले हुए हैं, और एपिडर्मिस के ऊपर एक क्यूटिकल की जो थिक वॉल उसका जमाव रहता है। एपिडर्मिस के अंदर का जो भाग रहेगा वो कॉर्टेक्स का रहेगा। कॉर्टेक्स को तीन भागों में अपन ने डिवाइड किया है, हाइपोडर्मिस, जनरल कॉर्टेक्स और एंडोडर्मिस। तो एंडोडर्मिस में एंडोडर्मिस होगा, एंडोडर्मिस के नीचे होगी पेरिसाइकल, पेरिसाइकल के नीचे होगा फ्लोएम, फ्लोएम और जाइलम के जो बीच में रहेगी वो कैम्बियम की पट्टी है, और कैम्बियम के जो यानी कि प्रोटोजाइलम होगा वो अंदर की तरफ होगा और मेटाजाइलम होगा वो बाहर की तरफ होगा। इनके बीच बीच में जो पिथ की जो सेल्स हैं यानी कि मेडुलरी है वो पाए जाएँगी।
अब इसके कुछ विशिष्ट अपन कैरेक्टर्स देखें कि इसमें क्या होता है Dicot Stem में कुछ कौन कौन से विशिष्ट कैरेक्टर्स हैं कि इसके अंदर क्या होगा, वेल डिफाइंड एपिडर्मिस होगी, क्यूटिकल का जमा होगा, कॉर्टेक्स है वो कोलेनकाइमा का अपना होगा हाइपोडर्मिस में, और एंडोडर्मिस होगी वो इनर मोस्ट कॉर्टेक्स सबसे अंदर की परत होगी। Pericycle composed of parenchymatous and sclerenchymatous alternate के रूप में जो होंगे अलग अलग प्रकार की होगी पेरिसाइकल, दोनों प्रकार की होंगी, पेरेन्काइमेटस भी होगी और स्क्लेरेन्काइमेटस भी होगी, यानी कि हेटेरोजेनस प्रकार की विषमांगी प्रकार की पेरिसाइकल होगी इसमें। वेस्कुलर बंडल होंगे वो कंजॉइंट कोलेटरल होंगे, ओपन प्रकार के होंगे। पिथ इज किसकी बनी होगी, पेरेन्काइमेटस सेल्स की बनी होगी, और पिथ रेज और medullary rays are found as separator of two vascular bundles. दो वेस्कुलर बंडल के बीच में पिथ रेज होंगी तो उनको अलग अलग पृथक करती हैं। ये कुछ इस Dicot Stem के जो विशिष्ट कैरेक्टर हैं, जो Dicot Stem को जैसे अपन आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ओपन प्रकार के इसलिए होते हैं क्योंकि जाइलम और फ्लोएम के बीच में जो फलो बाहर फ्लोएम अंदर जाइलम होगा उसके बीच में कैम्बियम की एक पतली पट्टी होती है, और इस प्रकार के जो वेस्कुलर बंडल होते हैं उनको अपन ओपन वेस्कुलर बंडल बोलते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।